तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं domestic violence. दो मिनट और मैं वेट करता हूं कि कुछ स्टूडेंट्स और आ जाएं तो वील स्टार्ट विद दिस। अब देखिए, domestic violence act अगर आप पढ़ने जा रहे हैं तो आरजेएस के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही। एमपी एडीपीओ की वैकेंसी आई हुई है, ऑल्दो एग्जाम अभी शेड्यूल्ड नहीं है आरजेएस का भी, प्रीलिम्स का, बट पढ़ना है आपको ये एक्ट उन सबके लिए। तो भाई domestic violence act में सबसे बड़ा एक कंसर्न ये है, मतलब अगर आपको इस एक्ट को ढंग से समझना है तो पहले ये जानना है कि ये किसके अगेंस्ट अवेलेबल है, कौन इसमें विक्टिम हो सकता है और कौन इसमें अक्यूज्ड हो सकता है, किसके अगेंस्ट COMPLAINT फाइल हो सकती है। सबसे मेजर कंसर्न है इस एक्ट का। इस बात को अगर आपने समझ लिया तो काफी कुछ आपके लिए वैसे ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ज-, जैसे ही आपके दिमाग में domestic violence या domestic violence act आता है तो कुछ ऐसी इमेज आपके दिमाग में आती होगी। This is a depiction of domestic violence, है ना। domestic violence में यही आता है कि एक HUSBAND अपनी वाइफ को मार रहा है, पीट रहा है, कुछ ऐसा ही इमेजिनेशन आप रखते हैं domestic violence को। और, अ, जैसा कि मैं बता रहा था आपको कि आरजेएस एमपी एडीपीओ में तो है ही, गुजरात में भी आता है ये एक्ट। और मैं आपको बताऊं, अगर आप लॉ स्टूडेंट नहीं भी है ना तो भी ये एक्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जनरल पैरेलल्स में भी लगभग सबने सुन रखा है domestic violence, ये तो एक सेपरेट एक्ट है। इसके अलावा आप सबने 498 ए आईपीसी का सुन रखा होगा। एक सेक्शन है 498 ए जिसको domestic violence के नाम से ही जाना जाता है और हर कॉमन पर्सन इसको जानता है। तो क्या डिफरेंस है उस 498 ए में और स्पेसिफिक लॉ में, ठीक है। पहले तो इसके ओवरव्यू की बात करते हैं। जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि ये जो इमेज आप देख रहे हैं नॉर्मली यही आपके दिमाग में आता है domestic violence देख के, लेकिन भाई अब जो है देश बदल रहा है, जमाना बदल रहा है। तो इस इमेज के अलावा, इस इमेज के अलावा अगर मैं आपको ये इमेज दिखाऊं, और ये एक वेब पोर्टल की न्यूज की ही कटिंग है, अगर आप इसको देख पा रहे हैं तो यहाँ लिखा है HUSBAND beaten by wife, Indore tops in complaints followed by Bhopal. तो मध्य प्रदेश की है ये न्यूज, कुछ समय पुरानी, ठीक है। तो देख रहे हैं भाई इंदौर वाले और भोपाल वाले भी, HUSBAND beaten by wife, wife HUSBAND को मार रही है, इसकी भी कंप्लेंट्स आ रही हैं। अब सवाल यहां यह है कि क्या ये act domestic violence act cover करेगा, क्या इन कंप्लेंट्स को ये जो domestic violence act है कवर करेगा? तो अगर आप इसका नाम देखें, इस एक्ट को जो नाम दिया गया है, the complete name is the protection of women from domestic violence act 2005, protection of women from domestic violence. क्या इसका मतलब यह है कि HUSBAND COMPLAINT नहीं कर सकता domestic violence की अंडर दिस एक्ट? देखिए बाकी जगह तो कर सकता है, बट क्या इसमें कर सकता है? domestic violence act के अंदर कर सकता है या नहीं कर सकता?
इसके बारे में बात करेंगे अभी कि ये पॉसिबिलिटी है या नहीं। आपके ओपिनियन भी, अ, सुनना चाहूंगा मैं भैया, कमेंट के थ्रू आप लिख के बताएं कि क्या है, क्या HUSBAND COMPLAINT फाइल कर सकता है डोमेस-, domestic violence act में या नहीं। चलिए, ये तो एक बात हो गई कि वाइफ HUSBAND को मार रही है। इसके अलावा कुछ और चीजें भी और कंसर्न हैं इस एक्ट के, जैसे क्या एक वुमेन वुमेन के अगेंस्ट domestic violence की COMPLAINT कर सकती है? चलिए, वाइफ HUSBAND के अगेंस्ट या किसी और मेल मेंबर के अगेंस्ट करती है, यहां तक ठीक है। क्या एक वुमेन वुमेन के अगेंस्ट, इस पिक्चर को देख के आपके दिमाग में क्या domestic violence आ रहा है? कैन इट बी टर्म और can it be covered by the domestic violence act? और इसका जवाब आपका अगर, अगर हाँ है कि हाँ वुमेन के अगेंस्ट भी domestic violence act फाइल हो सकता है, तो फिर अगला सवाल मेरा आपसे ये है कि क्या सिर्फ फिजिकल अब्यूज, मारने पीटने से ही होगा domestic violence या कुछ बोल देने से भी होगा? जैसे ये पिक्चर अगर आप देख रहे हैं तो इसमें एक सासू माँ है जो अपनी बहू से कह रही हैं, because she gave birth to a girl child, है ना, तो सासू माँ घर से निकाल रही हैं उस बहू को ये कह के कि you can not give birth to a male child, क्योंकि आपने लड़का नहीं दिया हमें, इसीलिए आपको घर से निकलना होगा। Can this be termed as domestic violence? देखो, मार पिटाई नहीं चल रही है, घर से बाहर कर रहे हैं बस। क्या ये भी कवर करेगा domestic violence act ऐसे एक्ट्स को? फिर इसके बाद है ये पिक्चर अगर आप देखते हैं <clears throat> तो HUSBAND वाइफ को घर से भगा रहा है, वो वो कोई फिजिकल अब्यूज नहीं कर रहा है, इंजरी नहीं कॉज कर रहा है, वो सिर्फ क्या कर रहा है, वाइफ को घर से निकाल रहा है कि इस घर में तुम नहीं रह सकती, यहां से निकल जाओ। ठीक। दूसरी जो पिक्चर आप यहां देख रहे हैं, इसमें एक वाइफ है जो आके अपने HUSBAND को बताती है कि मेरी जॉब लग गई और मैं जाके जॉब करूंगी। तो HUSBAND उसे रोकता है, HUSBAND कहता है नहीं क्या जरूरत है जॉब करने की, घर संभालो आप, जॉब की जरूरत नहीं है। Can this be termed as domestic violence? क्या ये भी domestic violence में आएगा अंडर दिस एक्ट? क्या ये domestic violence act इन हरकतों को भी कवर करेगा या नहीं करेगा? तो ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट, uh, सवाल हैं जिनके आंसर्स हमें इस एक्ट के प्रोविजन पढ़ के मिलेंगे। अब अगर आप, uh, लॉ ग्रेजुएट हैं या लॉ परस्यू कर रहे हैं, लॉ से कनेक्टेड हैं, तब भी ठीक है, अगर नहीं है तो भी आपके काम का एक्ट ये है बहुत ज्यादा। तो अभी तक आपने जो देखा कुछ HUSBAND वाइफ के बीच की चीजें या फिर, uh, मदर इन लॉ और बहू के बीच की चीजें, क्या भाई बहन में domestic violence की COMPLAINT हो सकती है? क्या एक बहन अपने भाई के अगेंस्ट domestic violence act के अंडर COMPLAINT कर सकती है? या क्या एक मदर अपने सन के अगेंस्ट domestic violence की COMPLAINT कर सकती है? और क्या domestic violence act सिर्फ मैरिज के रिलेशन पे अप्लाई होता है या फिर, भाई देखिए जैसा मैंने कहा, we, we are a progressive society, है ना, जमाना बदल रहा है, तो शादी की जगह लिव इन रिलेशनशिप भी अब बहुत पॉपुलर है। तो क्या लिव इन रिलेशनशिप में अगर एक कपल रह रहा है तो वहां क्या वुमेन COMPLAINT कर सकती है against the male partner about domestic violence, या इस एक्ट के अंडर क्या उसको कवर कर सकते हैं?
तो थोड़े बहुत व्यूज आपके मुझे मिल रहे हैं, कुछ मिक्स्ड व्यूज हैं इस पे लोगों के, ठीक है। चलिए, इन सारे ये बेसिक क्वेश्चंस हैं आपके सामने जिनको आज हमें आंसर करना है, ठीक है, कि इस domestic violence act में क्या-क्या कवर होगा, क्या आएगा, क्या नहीं आएगा, हर चीज के बारे में बात करेंगे, ठीक है। जो प्रोविजन है उससे तो हम ड्रॉ करेंगे ही चीजें, केसेस के बारे में बात करेंगे, जो जजमेंट्स दिए हैं कोर्ट ने, इन सब के बारे में। और आज की इस क्लास में ये पूरा एक्ट मैं आपका खत्म करवाऊंगा।